गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स फ्रेंड्स आज का हमारा टॉपिक है ये जो मारुति कंपनी की vitara brezza Z जो गाड़ी आती है, उसका जो लाइट स्विच है, उसके बारे में आपको इन्फॉर्मेशन देने जा रहे हैं। ये जो एक कंप्लीट गाइड होगी। फ्रेंड्स हमारे किसी व्यूअर ने पूछा था कि जो इसका जो राइट हैंड साइड का जो लाइट जो स्विच है, उसके बारे में थॉरली हमको जानकारी दें। फ्रेंड्स सबसे पहले ये देखो, हम हेडलाइट स्विच से शुरू करते हैं। ये देखिए, इसका मतलब है ये जो ऑपोजिशन पे है। फ्रेंड्स एक चीज याद रखो, ये जो साइन होता है, ये ऑटो सेक्टर में इसको पार्किंग जो लाइट है उसके बारे में ये डिनोट करता है। जैसे ये देखिए, इसको हम जो है क्लॉकवाइज इसको मूव करेंगे। इसका मतलब ये देखिए, एक तो ये जो हमारा ये जो स्पीडोमीटर है इसके बीच में लाइट आ जाएगी। और ये देखिए, ये जो पार्किंग साइन का आ, साइन आ गया है। इसका मतलब ये है कि फ्रंट में हमारी जो डीआरएल है वो ऑपरेट होगी, डे टाइम रनिंग लाइट, और रियर लाइट जो है वो ऑपरेट होगी। और फ्रेंड्स जैसे ही हम इसको एक बार फिर करते हैं, फ्रेंड्स ये जो है ये हेडलाइट का स्विच है। और फ्रेंड्स ये देखिए, अगर इसको हम ऊपर को लेंगे तो ये लो बीम होता है, और हम इसको अगर नीचे को लेंगे तो ये हाई बीम होगा। ओके, और फ्रेंड्स इसमें एक और आपको इन्फॉर्मेशन हम बता देते हैं। फ्रेंड्स ये देखिए, इसमें साइड में एक और ये जो स्विच आता है, अगर ये देखिए, अगर ऐसा ये जो लो बीम के स्विच में अगर ये जो लाइन काटी होगी, ये कोई भी गाड़ी हो तो आपने ये समझ लेना है कि ये उस गाड़ी में स्विच लगा होगा जिस गाड़ी में फॉग लैंप लगे होंगे। ये देखिए, ये इंडिकेशन ऑफ पे है। अगर हम इसको क्लॉकवाइज करेंगे तो फ्रेंड्स ये देखिए, ये इसका जो है फॉग लैंप ऑन हो जाएंगे, ये ऑफ हो जाएंगे। ठीक है, ये हेडलाइट का स्विच हमने ऑन रखा है, इसको हम ऑफ कर देते हैं। ओके फ्रेंड्स, अब हम आते हैं फ्रेंड्स, ये सिंपल अगर हम इसको ऐसे अप डाउन करेंगे तो ये जो है पास स्विच की तौर से काम करेगा। और फ्रेंड्स एक हम आपको और बात बता देंगे, ये जो इंडिकेटर स्विच है ये कैसे काम करता है। फ्रेंड्स ये इसमें डुअल फंक्शन होता है। अगर हम इसको लाइट सा ऊपर को प्रेस करते हैं, ये देखिए, पहले इग्निशन ऑन हम कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो लेफ्ट साइड का तीन बार ब्लिंक हुआ, इसका मतलब ये है कि जब हम ड्राइव करते हैं, अगर हमने अपनी लेन चेंज करनी हो, इसका हल्का सा ऊपर करेंगे तो ये जो लेफ्ट साइड का होगा, अगर हम इसको लाइट सा नीचे को करेंगे, ये देखिए ये राइट साइड का होगा। अगर हमने फुल इंडिकेटर देना है किसी टर्न पे तो हमको इसको थोड़ा फोर्सफुली ये देखिए ऊपर करना है, तो ये लगातार वर्क करेगा लेफ्ट साइड का, और ये नीचे को करेंगे तो ये राइट साइड का जो वर्क करेगा। ओके फ्रेंड्स, ये तो फ्रेंड्स हो गया हमारा जो आर एच जो कॉम्बिनेशन स्विच है लाइट का। अब हम आ जाते हैं लेफ्ट साइड का जो कॉम्बिनेशन स्विच है। फ्रेंड्स ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले है ये जो मिस्ट। फ्रेंड्स, इसका मतलब ये है कि अगर हम ये जो वाइपर स्विच है, अगर हम इसको ऊपर को करेंगे तो हमारा जो वाइपर है ओनली एक बार जो है काम करेगा और एक बार काम करके जो दोबारा नीचे को आ जाएगा। देख लेते हैं, ये देखिए ये देखिए। ओके फ्रेंड्स, और फ्रेंड्स ये देखिए, और बाकी इसकी स्पीड्स ये सभी में होती हैं। इंटरमिटेंट ये लो स्पीड होती है, उसके बाद में लो और हाई। इसका मतलब सबसे पहले एक ये इंट है, ये लो स्पीड है और नीचे को कर देंगे ये हाई है। ये देखिए, और फ्रेंड्स और इसमें कुछ नहीं है, ये जो फ्रंट वाइपर का है। और जेड डी I version और जेड डी I जो प्लस वर्जन है, इसमें एक और आता है जी रियर। ये फ्रेंड्स ये रियर जो है वाइपर का जो ब्लेड है, जो हमारे जो बूट जो डोर होता है उसके ऊपर में जो लगा होता है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये जो बैक साइड में है। और फ्रेंड्स याद रखिए, अगर हम इसको क्लॉकवाइज ऊपर को करते हैं, ये जो ऑपरेट होता है, अगर हमने इसका वॉशर यूज करना है तो इसको सिंपली एंटी क्लॉकवाइज करेंगे। ये इस सबसे पहले यानी कि ये स्प्रे करेगा वाटर की, और उसके बाद में मतलब जो है वो देखिए ये करेगा। अगर हम आपको थोड़ा सा दिखा देते हैं, ये देखिए, ये हम I R V M में आपको दिखा देते हैं। ये देखिए, ये देखिए वर्क कर रहा है। और फ्रेंड्स बस जी सिंपल सा एल एच जो है, आ, जो इसका वाइपर स्विच है, और इसमें कोई भी एक्स्ट्रा जो है मतलब फीचर नहीं है, सिंपल सा कंट्रोल है। आपको कोई भी ज़्यादा इसमें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। सो थैंक यू फ्रेंड्स, धन्यवाद।